कि देखते हैं कैसी पाफोमेंस है कैसी नहीं तभी आपको पता चल जाएगा कि कैसी है इसकी पाफोमेंस फिर्स्ट गेर में देखते हैं कितनी जाती है थर्टी फॉर्र सेकिन्ड गेर में फिफ्टी फाइव थर्ड गेर में ओल्मॉस्ट सेवेंटी सिक्स एट्टी एंड फॉर्थ गेर में लेट सी कितनी जाती है अपनी भाई के नाइंटी वन नाइंटी टू आइंटी त्री फॉर फाइव एंड यह जो है फिफ्ट गेर एंड यह अपन ने टच कर दी हेंड़ तो हेंड़ जो है बाईक न भी टच किया लेकिन आगे जाके टन था त्ट सवाइव मैंने थोड़ी सी स्लो कर ली बाईक और करनी भी चीए क्योंकि यहां रिस्क नहीं लेना चीए अपने को तो हेंड़ जो है पन ने टच किया काफी जल्दी 22 सेकेंड का जो है कंपनी क्लेम करती है बड़ाई थिंक उससे पहले ही इसने कंप्रेट कर लिया सब्सक्राइब काफी बढ़िया है इसको पन प्रॉपर टॉप स्पी टेस्ट नहीं बोल सकते इस इस ओनली एक्शलिशन टेस्ट तो दोवारा से करते हैं थार्ड गेर में फॉर्थ शिफ्टिंग मैंने थोड़ा जल्दी कर दिए यासे दोवारा से करता हूँ है फिफ्ट कि आई डॉंट थिंग की हैंड़ से उपर में टच कर पाऊंगा तो नहीं कर पाया हैंड़ से उपर टच अब की बार अपन चेक करेंगा अच्छे से इसको अच्छे से इसको सेकेंड गेर थार्ड फॉर्थ सेकेंड डाउन में भी लगबग 97 के करीब गई थी अभी देखते हैं कितना टच कर पाती है यह फॉर फिफ्ट तो स्पेस अपने पास ज्यादा नहीं है स्पेस होता तो आई थिंक यह ज्यादा भी टच कर देती जैसे कि आपने देखा भी 102 टच किया इसने ब्रेकिंग इतनी अच्छी है कि एबिस के ना होते हुए भी जो है यहाँ पर इतना अच्छा कॉन्फिदेंस मिलता है जैसे कि आपने देखा अभी तो कॉन्फिदेंस मिलेगा आपको पूरा है यहाँ पर आगे देख रहे हो रेडर जो है पीछे से काफी बढ़िया लगत गए अभी हलकी सी लीन होते ही बाइक तो ठीक है यार मेरे को काफी बढ़िया लगी ठीक है टॉप स्पीड टैस्ट आपने देखा अभी तो चलेगे इस मिलते हैं नेक्स टुडियो में वन जिरो टू अपने टच किया लाइक इससे उपर भी जाती है काफी ज्यादा जाती है पर यह से इसके एक्षाजिशन टेस्ट टू रेडर वन टंटी फाइव का तो मिलते हैं यह नेक्स टुडियो में तब तक के लिए जैहिन वने मात्रम लव यूल गाइस